हेलो दोस्तों, multitech institute में आप सभी का स्वागत है। मैं विक्रम, आज मैं आप लोगों को बताऊंगा जो हमारे डेस्कटॉप के बोर्ड में या डेस्कटॉप की मशीन में जो SMPS लगा होता है, ये SMPS यानी स्विच मोड पावर सप्लाई जो लगा होता है, इसके अंदर बहुत सारे वायर होते हैं। इन सभी वायर के वोल्टेज के बारे में मैं आपको बताऊंगा और चेक करके भी बताऊंगा कि अगर आपके पास बोर्ड नहीं है फिर भी आप किस तरीके से SMPS को पता करेंगे कि ये सही है या ख़राब है, उसके बारे में आज हम बात करेंगे इस वीडियो में। तो चलिए, अगर मैं पहले आपको बता दूं कि अगर इस लाइन में आप बिगनर हैं तो आपके लिए ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल होने वाला है। और अभी तक अगर हमारे यूट्यूब पे आप नए हैं तो अभी तक हमारे चैनल को यदि सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। और अगर आपको भी Laptop Rrepairing Course करना है या Desktop Rrepairing Course करना है तो हमारे दिए गए नंबर पे आप कांटेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए जानते हैं आज के टॉपिक के बारे में कि ये टॉपिक में क्या चीज़ें हम जानते हैं। सबसे पहला नंबर एक अगर हम बात करते हैं इसके अंदर, तो हमने रखा है SMPS wire colour voltage के बारे में कि SMPS के अंदर ये जितने भी वायर हैं इन सभी वायर में क्या-क्या वोल्टेज बनता है उसके बारे में हम लोग जानेंगे और देखते हैं। तो फिर यहाँ पे सबसे पहला हमने यहाँ पे लिखा है वायर, यानी कौन सा वायर होगा और यहाँ पे उस वायर का वोल्टेज के बारे में, राइट। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहला हमने लिखा है ब्लैक, यानी जो ब्लैक कलर का जो वायर होगा SMPS में, जो ब्लैक कलर का वायर होगा उस वायर में जो वोल्टेज होगा वो जीरो वोल्ट होगा। क्या होगा? जीरो वोल्ट होगा। और यह पिन ग्राउंड होता है, यानी ग्राउंड भी कह सकते हैं या इसको जीरो वोल्ट आप कह सकते हैं। और यहां पर देखेंगे नंबर दूसरा, तो हमने इसका नाम रखा है ग्रीन कलर का एक वायर होगा, यानी पूरे SMPS की अगर हम बात करें तो पूरे SMPS के अंदर एक ही वायर आपको ग्रीन का मिलेगा। तो इस वायर के बारे में हम जानते हैं। तो ग्रीन कलर का जो वायर होता है इस पे जो वोल्टेज आप जब चेक करेंगे तो इस पे फाइव वोल्ट मिलेगा, जो पीएस ऑन के लिए होता है। किसके लिए होगा? पीएस ऑन के लिए होगा। यानी केवल आप अगर SMPS में केवल पावर प्लग इन करेंगे उसी में SMPS का जो ग्रीन कलर का वायर है उस पे आपको फाइव वोल्ट देखने को मिलेगा।
और उसके बाद हम बात करते हैं ब्लू, तो यानी ब्लू कलर का जो वायर है उस पे आपको माइनस बारह वोल्ट देखने को मिलेगा। यानी जो ब्लू कलर का वायर है उस पे आपको माइनस बारह वोल्ट देखने को मिलेगा, जो कि ये SMPS ऑन होने के बाद आपको नजर आएगा। बाकी मैं आपको चेक करके भी दिखाऊंगा। बाकी यहां पर देखेंगे एक ऑरेंज कलर है, ऑरेंज पे जो वोल्टेज है और ये आपको इसके वायर में 3.3 वोल्ट देखने को मिलेगा आपको। उसके बाद बात करते हैं येलो कलर है, तो येलो में आपको 12 वोल्ट देखने को मिलेगा, जो कि ये भी SMPS को ऑन करने के बाद ही नजर आएंगे आपको। तो अब यहां पर देखते हैं आपका रेड कलर है, तो रेड में भी आपको 5 वोल्ट देखने को मिलेगा, यानी 5 वोल्ट यानी 5 वोल्ट आपको देखने को मिलेगा। उसके बाद वायलेट कलर है, तो वायलेट में आपको 5 वोल्ट देखने को मिलेगा और यह वोल्टेज जो होता है एसवी वोल्टेज के नाम से जानते हैं या इसको स्टैंड बाय आप कह सकते हैं। तो अब यहाँ से दो वोल्टेज मैंने बताया है जो कि स्टैंड बाय यहाँ से जो जान रहे हैं 5 वोल्ट जो वायलेट कलर का है, इसमें आपको ऑफ बोर्ड में ही यानी SMPS में केवल पावर लगाते ही एक ग्रीन कलर की वायर पे और एक आपको स्टैंड बाय वाली वायर पे, इन दोनों पे आपको केवल SMPS के अंदर पावर लगाते ही अगर इन दोनों पे 5 वोल्ट मिल रहा है तो SMPS समझिए कि ठीक है, बट लेकिन अभी 100% कंफर्म नहीं हो सकते, बस इससे वोल्टेज मिल रहा है, लेकिन इसमें 50% मान के चलते हैं कि ये ओके होगा। अगर इन दोनों में से किसी वायर में वोल्टेज अगर नहीं मिल रहा है देखने को तो आपका SMPS खराब है। अब यहां से जानेंगे ग्रे कलर की वायर है तो इस पे आपको 5 वोल्ट मिलता है और ये पावर गुड के लिए होता है। उसके बाद हम बात करते हैं ब्राउन कलर की, तो ब्राउन कलर का जो वायर होगा उस पे आपको 3.3 वोल्ट मिलेगा। ये हमने जाना वायर के वोल्टेज के बारे में। और बाकी मैं आपको बताता हूं कि अगर SMPS को और इसमें अगर शॉर्टकट में और चेक करना है तो आपको मैं एक तरीका बताता हूं कि बाकी मान लीजिए कि दो ही वायर पे तो वोल्टेज मिलेगा और बाकी वायर को 12 वोल्ट चेक करना है, 3.3 चेक करना है, इन, इन सभी का वोल्टेज अगर हमें चेक करना है तो उसे हम कैसे चेक कर सकते हैं, तो उसके लिए एक ऑप्शन है। आप सिंपल ये कीजिए कि जो पीएस ऑन का है, यानी पीएस ऑन होता है पावर सप्लाई ऑन, तो इसमें सिंपल तरीका है आप कि ब्लैक कलर का जो वायर है, ये जो ब्लैक वायर है, ब्लैक के साथ आप क्या कीजिए, मैं दूसरा कलर ले लेता हूं यहां से, ये जो ब्लैक कलर की वायर है, पीएस ऑन के साथ आप इसको जोड़ दीजिए आपस में, या जंपर के जरिए आप जोड़ सकते हैं। अगर ट्यूजर है तो ट्यूजर के जरिए भी आप इसको कनेक्ट कर देंगे। जब पॉजिटिव ये 5 वोल्ट है, जब निगेटिव से आप जोड़ देंगे तो SMPS के अंदर जो फैन लगा होगा वो आपका रोटेट करना क्या हो जाएगा, स्टार्ट कर जाएगा, जिससे आपको ये पता चल जाएगा कि SMPS जो है हमारा ऑन हो चुका है। और उस SMPS के बाद जब ऑन होने के बाद जो पीएस ऑन का जो वोल्टेज है, जब इसको कनेक्ट करेंगे तो जाहिर सी बात है ये वोल्टेज क्या हो जाएगा, जीरो में कन्वर्ट हो जाएगा पीएस ऑन वाला। और बाकी जितने भी वायर का हमने वोल्टेज आपको लिखाया है, जैसे ब्लू कलर पे माइनस बारह वोल्ट, तो ये बारह वोल्ट फिर देखने को आपको मिलेगा। और उस तरीके से जो भी वोल्टेज हमने बताया इन सभी वायर पे अगर ये वोल्टेज देखने को मिलता है तो आपका SMPS क्या होगा, ओके होगा। और उसके अंदर आप ये सभी चीजों को जान सकते हैं। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ इस वायर में कि वोल्टेज, ये सारा चीजें जैसा कि मैंने आपको बताया इस तरीके की सारे वोल्टेज इसमें मिल रहा है या नहीं मिल रहा। अगर इसमें से कोई भी वोल्टेज नहीं मिलता है तो SMPS खराब होगा। फिर आपको SMPS अगर आपको रिपेयरिंग आती है तो आप SMPS को रिपेयर कर सकते हैं। अगर आपको रिपेयरिंग नहीं आती है तो मार्केट से आप इसे परचेज करके अपने मशीन में चेंज कर दीजिए, क्योंकि ये अगर आपका ख़राब हो जाता है SMPS तो कई बार देखे होंगे कि अगर अपने मशीन को ऑन करेंगे तो एक बार ऑन करते हैं, दो बार ऑन करते हैं, तीन बार ऑन करते हैं, तब जाकर डिस्प्ले आता है। क्योंकि जब SMPS के अंदर जो कैपेसिटर वगैरह लगे होते हैं वो लीकेज हो जाने के वजह से प्रॉपर एनर्जी प्रोवाइड नहीं कर पाता, तो इससे रीस्टार्टिंग का प्रॉब्लम, पावर का प्रॉब्लम, नो डिस्प्ले, इन सभी टाइप के समस्या देखने को मिलता है इस SMPS से। तो चलिए मैं इस टॉपिक में आपको दिखाता हूँ इसके वोल्टेज के बारे में कि कौन-कौन से वायर पे कितना कितना वोल्टेज आता है। चलिए देखते हैं आज ही। तो देखिए चलते जानते हैं कि इसके अंदर कैसे चेक करना है। तो देखिए सबसे पहला आपको करना क्या होगा, इसमें जो पावर केबल का है, जो इनपुट का पॉइंट है, इसको आपको क्या करना है, यहाँ पे एक पावर केबल लगा करके वोल्टेज को इनपुट कराएंगे। और यहाँ पर देखेंगे तो अभी ये फैन चल नहीं रहा है क्योंकि SMPS जो है अभी हमारा ऑफ है, केवल पावर हमने लगाया। और यहाँ से देखिए मैंने आपको जैसे कि बताया था कि इसमें ग्रीन कलर की एक वायर नज़र आ रही है और एक आपका जो है वायलेट कलर की वायर नज़र आ रही है। तो इन दोनों वायर में अभी वोल्टेज हमें देखने को मिलना चाहिए। अगर नहीं मिलता है तो आपका SMPS पहले ही पता चल जाएगा कि ये ख़राब है, यानी शॉर्ट करने के बाद ये फ़ैन भी नहीं चलेगा। देखिए मल्टीमीटर है तो मैं एक किसी भी एक प्रॉब को क्या करता हूँ, ग्राउंड वाले में इसको मैं कनेक्ट कर देता हूँ। ये देखिए ग्राउंड वाला पॉइंट है तो मैं इसको ग्राउंड में इसको कनेक्ट कर देता हूँ। कनेक्ट करने के बाद अब यहाँ पे जो ग्रीन कलर की वायर है, यानी जो ग्रीन कलर की वायर है उसमें देखिए ये ग्रीन कलर की वायर है, तो ग्रीन में मैं करूँगा क्या, यहाँ पे इसको लगाऊंगा तो यहाँ पर देखिए 5 वोल्ट आपको नज़र आ रहा होगा, इस मल्टीमीटर के अंदर 5 वोल्ट आपको नज़र आ रहा है, राइट।
ये 5 वोल्ट आपको देखने को मिलेगा इसके अंदर। और उसके बाद जो वायलेट कलर है तो यहाँ पर देखेंगे वायलेट कलर है और इसमें जब लगाएंगे तो इसमें भी आपको 5 वोल्ट देखने को मिलना चाहिए। अगर इन दोनों में से किसी में ये वोल्टेज नहीं आता है तो SMPS आपका ख़राब माना जाएगा। बाकी जब ये दोनों वोल्टेज आपका आ रहा होगा तो आपको क्या करना है, ग्रीन वाला जो वायर है, ये देखिए ग्रीन कलर का जो वायर है, ग्रीन को ब्लैक के साथ इस प्रकार आपको शॉर्ट कर देना है। मैं ट्यूजर के जरिए शॉर्ट कर देता हूँ, बाकी आप चाहे आपके पास वायर हो तो इन दोनों तरफ से यहाँ से भी लगा करके आप इसको क्या कर सकते हैं, ऑन कर सकते हैं SMPS को। अब देखिए यहाँ पे मैंने कनेक्ट किया तो यहाँ पर देखेंगे ये फ़ैन चल रहा है और यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ कि कैसे पता करोगे कि फ़ैन चल रहा है या नहीं चल रहा है। तो मैं आपको एक सिंपल तरीका है, देखिए ये पेपर है और मैं यहाँ पे लगाता हूँ तो इससे पता चल रहा होगा कि आपका ये यहाँ पे फ़ैन चल रहा है। ये देखिए यहाँ पे ये फ़ैन चल रहा है और फ़ैन जब चल रहा है तो यहाँ से यानी SMPS हमारा क्या हो रहा है, ऑन हो रहा है। तो अब यहाँ से क्या करना है आपको, बाकी जो वायर है उन सभी वायर पे आपको वोल्टेज देखने को मिलेगा। नहीं तो देखिए मैं एक बार और ये भी चीज़ें दिखा देता हूँ कि मैं यहाँ से देखो अभी SMPS को बंद कर दिया, पावर निकाल दिया। बाकी ये देखिए येलो कलर का ये वायर आपको दिख रहा होगा, इसमें मैं इसको कनेक्ट करता हूँ तो अभी देखिए इस पर वोल्टेज कितना मिल रहा है, ज़ीरो मिल रहा है क्योंकि कोई वोल्टेज इसमें नहीं है। अभी जैसे मैं इसको ग्रीन के ब्लैक के साथ इसको शॉर्ट करूँगा इस प्रकार, SMPS ऑन हुआ और ये देखिए ऑरेंज कलर है, तो ऑरेंज कलर पे जब वोल्टेज चेक करेंगे, जैसे कि मैंने आपको बताया था, वो 3.3 वोल्ट मिलेगा। देखिए 3.4 वोल्ट आ रहा है, यानी ओके है ये। और यहाँ पर देखिए ये रेड कलर की वायर है, तो रेड पे रखेंगे तो आपको 5 वोल्ट देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे कितना वोल्ट मिल रहा है, 5 वोल्ट मिल रहा है। और इसी प्रकार येलो कलर का देखेंगे तो येलो पे आपको मिलेगा 12 वोल्ट की सप्लाई मिलेगी, तो यहाँ पर देखेंगे 12 वोल्ट आपको देखने को मिल रहा होगा। इसी प्रकार अब ब्लू कलर की जो वायर है तो इसमें मैंने आपको बताया माइनस बारह वोल्ट मिलेगा। तो यहाँ पर देखेंगे कितना वोल्ट मिल रहा है, तो माइनस ट्वेल्व वोल्ट आपको नज़र आ रहा है, इलेवन पॉइंट कुछ आ रहा है यहाँ पे। और इस तरीके की जितने भी वायर है, ग्रे कलर की वायर है तो देखेंगे ग्रे कलर की वायर में यहाँ पे आपको कितना वोल्ट मिल रहा है, फाइव वोल्ट मिल रहा है, क्योंकि जैसा कि मैंने आपको बताया कि फाइव वोल्ट देखने को मिलेगा, वही वोल्टेज आपको देखने को मिल रहा है इन सभी। तो इस प्रकार आप इन सभी वायर के वोल्टेज के बारे में जान सकते हैं। और यहाँ पर देखेंगे एक ब्राउन कलर की है वायर, तो ब्राउन क्या होता है, ऑरेंज के साथ ही लगा होता है, जिस वजह से आपको इस पर भी थ्री पॉइंट थ्री ही मिलेगा। तो फिलहाल इसमें हमने जाना SMPS को किस तरीके से चेक करते हैं और इन सभी चीज़ों के बारे में। तो दोस्तों जैसे कि मैंने आज आपको बताया कि SMPS जो होता है उसको किस तरीके से चेक करेंगे और कौन से वायर पे कितना वोल्टेज आता है उसके बारे में आज हमने बात किया। बाकी अगर इसके अलावा और भी आपको कुछ लगता है कि डेस्कटॉप के और भी कुछ वीडियोस चाहिए या laptop के कुछ वीडियोस चाहिए तो आप कमेंट्स में लिख सकते हैं, और जिससे कि मैं जल्दी से जल्द कोशिश करूँगा उस चीज़ की वीडियोस आपको जल्दी से जल्द मिल जाए। और फ़िलहाल अगर अभी तक हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। और इसके अलावा मैं बता दूं कि laptop Rrepairing का अगर आपको कोर्स करना है तो हमारे दिए गए नंबर पे आप कांटेक्ट कर सकते हैं या W W dot multitech institute dot com पे जाकर के आप विजिट कर सकते हैं। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.